Last thirty days to go in your CA foundation exams. मुझे पता है कि बहुत सारे अभी स्टूडेंट्स बहुत विचलित हैं, बहुत ही डरे हुए हैं, डिस्कम्फर्ट फील कर रहे हैं, अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं कि भैया हमने पढ़ाई तो करी है लेकिन अभी वो कॉन्फिडेंस जो नीडेड है ना CA Foundation एग्जाम पास करने के लिए वो नहीं आ पा रहा है। या फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बहुत सारे रीजंस होते हैं ना अपनी फैमिली में, पर्सनल वाइज बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल रीजंस होते हैं जिसकी वजह से हम पढ़ाई नहीं कर पाए इतनी, लेकिन आखिरी तीस दिन में सोचते हैं कि भाई मैं अपना बेस्ट दे दूंगी, बेस्ट दे दूंगा, कुछ ऐसा बताओ जिससे मैं CA Foundation एग्जाम पास करने का सोच पाऊं या फिर इनफैक्ट कर पाऊं, इतना अपना हंड्रेड परसेंट मैं दे पाऊं, ऐसा कुछ बताओ सर जिससे हमारी JOURNEY थोड़ी सी इजी हो जाए इन आखिरी तीस दिनों में। तो you are on the correct video, आखिरी तक मेरी बात सुन के जाना, वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आइडिया पसंद आए तो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, यहां बस सुनने मत आना, सीखने आना, इंप्लीमेंटेशन करने आना। तो let's go deep in this video. एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूं पहले। CA इंटर का जब तुम एग्जाम देने वाले होंगे ना, मतलब जब CA Foundation पास कर लोगे और CA इंटर का जब एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने वाले होगे, तो आपके साथ एक बात कंफर्म होने वाली है। मैं बता दूं, जब मई 2017 में सात सब्जेक्ट थे CA इंटर के, मैंने कोचिंग कर ली थी, क्लासेस पूरी कंप्लीट कर ली थी, लेकिन मुझे टाइम कितना मिला था सेल्फ स्टडी करने का? थर्टी डेज, मैक्सिमम थर्टी फाइव फोर्टी डेज ही मिलते हैं। आपको भी इतने ही मिलेंगे अगर आप बोथ ग्रुप PLAN कर रहे हो तो। अगर आप सोचो CA इंटर करने वाला बच्चा जब अगले साल इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ने के बाद तीस दिन में पूरा रिवाइज करके, टेस्ट वगैरह देके, सारे मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करके एग्जाम में उतरने का सोचेगा और तीस दिन में वो कंफर्म रहेगा कि नहीं भाई मैंने पढ़ रखा है, बस तीस दिन इनफ है, मैं कर लूंगा, कर लूंगा, कर लूंगा, ऐसा खुद को पंप अप करेगा और पास भी होगा। क्योंकि मैं भी हुआ था, बहुत सारे बच्चे होते भी है इंटर बोथ ग्रुप PLAN करने वाले। तो मुझे बताओ CA Foundation जहां केवल चार सब्जेक्ट है, दो एमसीक्यू बेस्ड है, दो डिस्क्रिप्टिव है, तो भाई तुमको रोक कौन रहा है? वहां पर तो छह सात सब्जेक्ट जो पूरे पूरे इंटर में होते हैं ना, पूरे पूरे लिखने पड़ते हैं, फुल हंड्रेड मार्क्स वहां पर देकर आना पड़ता है, फिर जाके मार्क्स आते हैं। जहां पर हमको दो सब्जेक्ट एमसीक्यू है, दो डिस्क्रिप्टिव है, तो भाई साहब आप क्यों नहीं टारगेट सेट कर रहे कि तीस दिन इनफ है? सबसे पहले बात तो डरना छोड़ो। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट सेक्शन में आएंगे, सर तीस दिन में थोड़ी ना होने वाला है, ये तो बात ऊपर नीचे वाली है, हवा में वाली बात है। नहीं भाई, तीस दिन आपको इंटर में भी मिलेंगे और मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स पास करोगे वो CA इंटर की journey. But the point, CA Foundation में सबसे पहले खुद को बोलो तीस दिन अच्छे हैं, ठीक है, चार सब्जेक्ट हैं, एक दो सब्जेक्ट में मेरा थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस है, मैं उसको इंक्रीज कर लूंगा और एटलीस्ट यहां पर टू फिफ्टी प्लस का मैं टारगेट लेता हूं। मैं नहीं कह रहा कि थ्री फिफ्टी प्लस आ जाएंगे भाई साहब, आपको आप एटी नाइनटी ले आओगे, ऐसा कर लोगे वैसा कर लोगे, ना बाबा ना। यहां पर आपको बस खुद को ऐसा बोलना है कि भाई साहब बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रीवियस मेरी ये वाली वीडियोस देखकर पास हुए हैं, मेरा ये वाला गाइडेंस सुनकर एग्जाम में अच्छा प्रिपरेशन करके गए हैं, तो भाई साहब आप भी दे सकते हो। देखो यार, नेगेटिव कमेंट्स वाले बच्चों से दूर रहो, बिकॉज ना विपरीत बुद्धि विनाश काल है ये समझ लो भाई। वो लोग आपको मिसगाइड करते रहेंगे कि नहीं भाई ये वाली revision वीडियो देख ले जाके, ये कर ले वो कर ले, नहीं। लेकिन तुम ये बात मेरी मान के चलना कि 30 दिन में बच्चे पास होते हैं, बिकॉज पॉजिटिव माइंडसेट से ही कहीं ना कहीं आप पास जा सकते हो अपने टारगेट के। नेगेटिव माइंडसेट आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा। तो ओके, सबसे पहला चेंज तो मैं आपके माइंडसेट में लाना चाहता था कि एक पॉजिटिव माइंडसेट से आप अप्रोच करने वाले हो CA फाउंडेशन एग्जाम को, जो कि आप करने वाले होंगे। अगर आप सच में मेरी बात सुन रहे होंगे या फिर ऐसे ही सुनने के लिए आए हो, टाइम पास करने के लिए आए हो, तो प्लीज चले जाओ। अगर आप पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने वाले हो तो मेरी कुछ चीजें अब ध्यान से सुनना। सबसे पहले क्लोजिंग करो, फिनिशिंग करो। अब मतलब अगर आपका कोई सब्जेक्ट है ना, उसको उठाओ, 90% डन करो। कोई सब्जेक्ट उठाओ, उसको अच्छे से कॉन्फिडेंस में लाके खत्म करो। जैसे अकाउंट्स उठाया मैंने, 70-80% किया, खत्म कर दिया। इकोनॉमिक्स उठाया, 70-80% कर दिया, खत्म कर दिया। अब ऐसा नहीं करना कि अकाउंट्स पढ़ लूं, law पढ़ लूं, मैथ्स पढ़ लूं, इकोनॉमिक्स पढ़ लूं। अब वाली बच्चों जैसी बात नहीं करनी कि यार दिन में सर 3 सब्जेक्ट पढ़ना चाहिए क्या, 4 सब्जेक्ट पढ़ना चाहिए क्या, नहीं। अब पूरा का पूरा सब्जेक्ट उठाना है, उसको कॉन्क्यूर करना है, उस पर कॉन्फिडेंस हासिल करना है और उसको साइड में रखना है। अब डरने का नहीं, एक सब्जेक्ट पकड़ो और उसमें अपना एकदम स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस बनाकर साइड में रखो, ताकि वो आपको मोटिवेट करे कि भाई चल 2 सब्जेक्ट ही पढ़े, 3 सब्जेक्ट ही पढ़े, उनको भी कर लेता हूं। अब सेकंड बात मेरी ध्यान से सुन। अब यहां ना तेरे को सोचना पड़ेगा कि मेरे को चाहिए कितने, 200 मार्क्स, लेकिन 200 का टारगेट नहीं, 250 का टारगेट ले। एटलीस्ट 60 टू 70 मार्क्स टारगेट करने अपने को दो सब्जेक्ट में, अकाउंट्स में, इकोनॉमिक्स में आ सकते हैं। डरने का नहीं कि सर अकाउंट्स में ये टॉपिक में डर लग रहा है, इकोनॉमिक्स में ये करके नहीं ये ये कर, नहीं आता है मेरे को, तो ऐसा डरना मत। अकाउंट्स इकोनॉमिक्स तो कर सकता है, बहुत सारे अच्छे STUDENT इसमें अच्छे मार्क्स लाते हैं जो कि मेहनत करना जानते हैं। दूसरा, मैथ्स में, law में मैं जानता हूं थोड़ा सा डर लगता है, लेकिन उसमें एटलीस्ट 45-50 मार्क्स टारगेट कर। अगर इतना टारगेट कर लिया, एबीसी एनालिसिस वाली वीडियोस मेरी उठा पुरानी, अगर नहीं देखी तो देख ले और उसमें भिड़ जा। अगर तू भिड़ गया एक बार, खुद को बोला कि नहीं भाई मैं कर लूंगा, तो भाई तू कर लेगा। और अगर ऐसा बोलेगा कि नहीं मैं उन्हीं स्टूडेंट्स में हूं जो कि नहीं कर पाएगा, ATTEMPT स्किप कर देता हूं, 30 दिन में मेरा कुछ नहीं होने जाने वाला, तो भाई तेरा कुछ नहीं होने जाने वाला। 60 marks accounts, economics and 40, 45, 50 marks in, uh, law and maths. Third and the most important tip ever, यहां पर आपको 10 घंटे, 12 घंटे, 14 आवर्स का प्रोडक्टिव आवर्स स्टडी का निकालना पड़ेगा। यहां पर बहुत सारे बच्चे बैकआउट कर लेते हैं कि सर मैंने 5 घंटे पढ़ाई करी, 10 घंटे पढ़ाई करी, लेकिन प्रोडक्टिविटी लिए तो 4-5 घंटे निकल के आया, ये आपको पता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में तुम लिख के जाना कि भाई साहब तुम इतनी प्रोडक्टिविटी क्यों नहीं ला पा रहे हो जब 30 दिन बचे हुए हैं। भाई कब पढ़ोगे? एक दिन पहले, एक दिन पहले पढ़ के पास नहीं होता है। ये बीकॉम बीबीए वाली एग्जाम नहीं है, class12 वाली एग्जाम नहीं है, तुमको पता है। और यही हम तुमको हेल्प करते हैं इस Workshop से। लास्ट ATTEMPT में भी ये लॉन्च हुई थी, 85% STUDENT इसमें होकर पास हुए हैं। सर इस बैच के बारे में थोड़ा सा बताओ ना, मेरी बात ध्यान से सुनना। ये हमेशा की तरह 100% रिफंड बैक पॉलिसी के साथ आती है आपको। मतलब कि अगर आप हमारे साथ ये 30 दिन टिक गए, और आपका रिजल्ट नेगेटिव आता है, will give your money back to you. But the point is, इसके फीचर्स धमाकेदार हैं, आसानी से बच्चा इसको कवर नहीं कर सकता। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो स्केड्यूल देख रहा है, ये डेट वाइज देख रहा है, इसमें हम आपको बिठाते हैं और आपसे पूछते हैं आपने क्या-क्या कवरेज कर ली है, एबीसी एनालिसिस के हिसाब से आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की है। वी नो 100% revision, 100% कवरेज नहीं करके जा सकता एक नॉर्मल बच्चा इन 30 दिनों में। और वहीं आपको हम हेल्प करते हैं एबीसी एनालिसिस से क्या इंस्टीट्यूट पूछ क्या रहा है, आखिरी 30 दिन में हमको वो चीजें कवर करनी है जो कि इंस्टीट्यूट ज्यादा पूछ रहा है। बच्चा यहां पर ना एकदम कंफ्यूज रहता है कि मैं ये भी कर लूं, वो भी कर लूं, वो revision वीडियो भी देख लूं, वो फैकल्टी के revision वीडियो देख लूं, मैराथन देख लूं। नहीं भाई, वो करने की जरूरत ही नहीं है। तेरे पास टॉपिक्स होने चाहिए, मार्क्स लिखे होने चाहिए, टाइम लिखा होना चाहिए और वो कहां से कितना पढ़ना है वो पता होना चाहिए। और यही हम आपको हेल्प करते हैं इस बैच में। बेसिकली रोज आपकी मदद करते हैं टाइम टेबल देने में, कब कब कितना कितना कवर करना है उसमें, और इन स्केड्यूल को फॉलो करते हुए आपके प्रिपरेशन बूस्ट करने में। और बस ये सेशंस वाइज नहीं होता कि बस एक बार सुन लिया हो गया काम, नहीं भाई, हम आपको इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करवाते हैं और आपका टेस्ट लेते हैं। और टेस्ट भाई आप बच्चे फीडबैक देकर जाएंगे आपको, आप वेबसाइट पर जाकर एक बार चेकआउट करना। टेस्ट जब उनको मिलता है ना तो सामने वाला आईना जैसा होता है ना, अपनी शक्ल दिखा देता है एग्जैक्ट वैसा आपका टेस्ट पेपर चेक करके मिलता है कि यार कहां कहां मेरी ऐसी गलतियां जो कि इंस्टीट्यूट आपको सेम टू सेम रिपीट करवाने वाला है। और अगर आप 190, 40 में से 38 मार्क्स पर अटकने वाले हो तो आपको पास करवाने वाला है। अगर तुमने ये सब कुछ कर लिया ना, अगर आप हमारे साथ आखिरी 30 दिन में टिक गए ना, तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं भाई साहब, तुम्हारा CA foundation का JOURNEY यहीं खत्म होता है और इंटर की एंट्री आपकी पक्की होती है। पर एक दिक्कत है दोस्त, इसमें क्वालिटी मेंटेन करने के लिए हम 51 स्टूडेंट्स ही लेने वाले हैं। वी डू नॉट वांट कि यार खिचड़ी पक जाए, सारे स्टूडेंट्स आ जाए जो पढ़ने वाले नहीं भी हैं और वहां पर गड़बड़ हो जाए। 51 students to maintain the quality and we are offering 50% discount for the first 24 hours. अगर 51 सीट्स पहले बुक हो जाती है तो वी आर वेरी सॉरी, हम उसमें Enrolments क्लोज कर देंगे। अगर आपको इस बैच में आना है तो डिसीजन अपना है, 100% रिफंड आपका है, but the point is quality maintain होगी, डिसिप्लिन होगा और वो सारी चीजें होंगी जो कि आपको एग्जाम पास करने, करने में मदद करेगी। गेट 50 इज द कॉस्ट, 50% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। इनिशियली वन ट्रिपल नाइन हमने सोचा था बिकॉज इतने सारे mentorship sessions, 2 full syllabus test, CA आपका question paper चेक कर रहे हैं, CA आपका question paper डिजाइन कर रहे हैं, इन सबको हम ध्यान में रखते हुए वी आर मेंटेनिंग ट्रिपल नाइन। ट्रिपल नाइन पर आपको ये सारी चीजें प्रोवाइड होने वाली है। मेक योर डिसीजन फास्ट और आ जाइए बैच में, because I want to make you a CA inter entered student after this batch. Bye bye, take care, see you in the next video.
Hi everyone, myself Gitanjali Sharma and I am preparing for my CA Foundation December 2023 attempt from Lifelong Learners. And the best thing about Lifelong Learners is its weekly mentorship sessions. इन सेशंस की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है। पूरे वीक के लिए एक रोड मैप क्लियर हो जाता है और CA मोहित सर और अंकित सर बहुत अच्छे से हमें इन सेशंस में गाइड करते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है और एक अलग टाइप का MOTIVATION, एक अलग लेवल का जोश इंक्रीज़ होता है इन सेशंस के बाद। एंड लाइफ लॉन्ग लर्नर्स की टेस्ट सीरीज़ लिखने के बाद मुझे मेरी MISTAKES पता चलने लगी हैं जो मैं मेरे पिछले लास्ट थ्री ATTEMPT से करती आ रही थी MISTAKES, और अब इन टेस्ट को देने के बाद मेरा एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस इंक्रीज़ हो रहा है। और CA Mohit sir and CA Ankit sir both are very supportive and very humble. Uh, they conducted 5 A M morning sessions for us. In sessions की वजह से मुझे मेरे पूरे दिन की एक रूटीन बन गई है। मेरा, मेरा पूरा का पूरा दिन बहुत अच्छा रहता है और बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव होने लग गया है। So the whole credit goes to CA Mohit sir and CA Ankit sir. Thank you so much sir for always being there for us and thank you so much Lifelong Learners. Thank you.
This is Akshat. After failing my June 23 attempt, I have joined with Lifelong Learners for mentorship and test series. In the very first session, they have shared us the roadmap of how should we proceed and where, when the syllabus should be completed. And, uh, they made us realize what MISTAKES we have done in the previous, so that we should not do the MISTAKES in the upcoming days. And the next thing, in every mentorship program, they take up our all queries and, uh, try to resolve them. There is an agenda of every meeting, like how to complete the syllabus, if we are, how to write uh, law answers, and like every other query, uh, a foundation student should, uh, get while he is studying. Then Mohit bhai and Ankit bhai are like, they solve our every queries, personal, educational and any other queries. Recently मैंने अपना टेस्ट लिखा था law का एंड मुझे लगा था मेरा पेपर बहुत अच्छा गया, बट जब आंसर शीट आई चेक होके मैं शॉक हो गया, क्योंकि बहुत जगह थी जहाँ मैंने MISTAKES की थी एंड उधर ये लोग ने, सर ने कमेंट लिखा था कि लाइक तुम्हें यहाँ ऐसा नहीं करना चाहिए, यहाँ वैसा नहीं करना चाहिए, इधर तुमने गलती की है, इधर इसको ऐसा इंप्रूव करना चाहिए। सो ये सब टेस्ट सीरीज हमें बहुत काम आती है, क्योंकि हमें अपनी गलती पता चल जाती है और हम गलती से सीख सकते हैं। अगर हम डायरेक्टली अगर एग्जाम पेपर लिखने जाएंगे तो पॉसिबल नहीं है, हम अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं कर पाएंगे। ये सब।